इकाई बीस, मोर। तो ये जो पूरा इकाई है वो मोर के लिए समर्पित है। पढ़ते हैं इकाई को। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर सबसे सुंदर पक्षी है। मोर के पंख रंग बिरंगी होते हैं। मोर के सिर पर कलगी होती है। मोर बादलों को देखकर खुश होता है। मोर खुश होने पर नाचता है। मोर पंख फैलाकर कला दिखाता है। मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। मोर सब लोगों को प्रिय लगता है। मोर का शरीर भारी होता है। मोर बहुत ऊंचे तक उड़ नहीं सकता। एक बार आपको मेरे साथ पूरा काव्य को पठन करना है। तो मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर सबसे सुंदर पक्षी है। मोर सबसे सुंदर पक्षी है। मोर के पंख रंग बिरंगी होते हैं। मोर के पंख रंग बिरंगी होते हैं। मोर के सिर पर कलगी होती है। मोर के सिर पर कलगी होती है। मोर बादलों को देखकर खुश होता है। मोर बादलों को देखकर खुश होता है। मोर खुश होने पर नाचता है। मोर खुश होने पर नाचता है। मोर खुश होने पर नाचता है। मोर पंख फैलाकर कला दिखाता है। मोर पंख फैलाकर कला दिखाता है।
मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। मोर सब लोगों को प्रिय लगता है। मोर सब लोगों को प्रिय लगता है। मोर का शरीर भारी होता है। मोर का शरीर भारी होता है। मोर बहुत ऊँचे तक उड़ नहीं सकता। मोर बहुत ऊँचे तक उड़ नहीं सकता। तो हमने काव्य का दो बार पठन किया। एक बार आप ध्यान से पूरे काव्य को मन में पढ़िए, मन में उसका पठन कीजिए। पूरे काव्य का मन में पठन कीजिए। अब हम काव्य को समझेंगे। तो मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है।
हमें पता है मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। इतने सारे पक्षियों में हमारी, हमारे, हम लोगों ने सिर्फ मोर को ही राष्ट्रीय पक्षी चुना है। तो यहीं से हमें मोर की जो विशेषता है उसके बारे में पता लगता है कि मोर कितना विशेष पक्षी है हम सबके लिए, कि वो हमारे देश का राष्ट्रीय पक्षी है। एक बड़े लोकतांत्रिक देश के पक्षी, राष्ट्रीय पक्षी होने का दर्जा मोर को प्राप्त प्राप्त हुआ है। तो वहाँ से ही उसकी महानता हमें पता चलती है कि मोर हमारे देश का राष्ट्रीय पक्षी है और उसमें सर्वसंपन्न गुण है राष्ट्रीय पक्षी बनने के लिए। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर सबसे सुंदर पक्षी है। इतने सारे पक्षी हमारे पृथ्वी ग्रह पर मौजूद हैं। उन सारे पक्षी, सारे पक्षियों में मोर सबसे अधिक सुंदर पक्षी माना जाता है और सारे लोगों को मोर बहुत पसंद भी होता है। उसकी सुंदरता निराली है। मोर की सुंदरता निराली है। मोर को देखना सबको अच्छा लगता है। आप लोगों ने भी मोर को देखा ही होगा, लेकिन मोर को देखने में भी डिफरेंस है। आप नाचते हुए मोर को देखें तो उसका भी दृश्य अलग है और सिंपल सा जो मोर चल के जा रहा है उसको देखिए, या कई जगह पर बैठा हुआ है सिर्फ अपने पंखों को नीचे करके, तो उसका व्यू भी डिफरेंस डिफरेंट है। तो मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर सबसे सुंदर पक्षी है। तो पहली दो लाइनें हमने समझी। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। मोर सबसे सुंदर पक्षी है। मोर के पंख रंग बिरंगी होते हैं। मोर के जो पंख होते हैं वो कैसे होते हैं? रंग बिरंगे। उनमें कई सारे जो रंग हैं वो पाए जाते हैं और उनके पंख भी सबसे अच्छे होते हैं। लंबे लंबे उनके पंख होते हैं और इसलिए मोर बहुत ही अच्छा लगता है। मोर जब अपने पंख फैलाता है, मीन्स अपना पंख, अपने पंख खड़े करता है, तो वो देखना भी मनभावन बन जाता है। यहाँ पर हमारे चित्र में आप देख पा रहे हो कि जिस तरह से उसने अपने पंख को खड़े किया है, तो ये जो दृश्य है वो सबके लिए मनभावक बन जाता है। बहुत ही कम ऐसा दृश्य सबको देखने को मिलता है जब मोर अपने सारे पंखों को फैलाता है।
कितना अच्छा ये दृश्य हमें देखने को मिलता है जब सारे मोर अपने सारे पंखों को फैलाता है। मोर के सिर पर कलगी होती है। जो मोर है उसका जो सिर है उसके ऊपर एक कलगी भी होती। मोर के पंख रंग बिरंगे होते हैं। मोर के सिर पर कलगी होती है। मोर के पंख रंग बिरंगे होते हैं। मोर के सिर पर कलगी होती है। मोर बादलों को देखकर खुश होता है। मोर खुश होने पर नाचता है। ऐसा कहा जाता है कि जब बादल हो और मोर खुश हो जाए, मोर नाचने लगे, मोर बोलने लगे तो बारिश होने के आसार हैं कि बारिश आ सकती है। तो मोर को पहले ही पता चल जाता है कि कब बारिश होगी, तो वो बादलों को देखकर बहुत खुश होता है। बादल उसे सबसे अधिक प्रिय है। मोर को बादल बहुत अच्छे लगते हैं। तो जब वो मोर को बारिश अच्छी लगती है, इसलिए जो बादल देखकर वो खुश हो जाता है। फिर वे जो मोर है वो नाचने लगता है और बारिश आने पर वो खुश हो जाता है। हम ये देख पा रहे हैं कि बारिश में वो सारे अपने पंख को फैला देता है। देखिए ये जो नज़ारा है वो आप देख पा रहे हैं कि बारिश होने पर वो खुश हो जाता है और अपने पंख फैलाकर नाचने लगता है। बारिश होने पर उसे बहुत अच्छा लगता है। मोर बारिश में खूब, मोर बारिश को खूब पसंद भी करता है। बारिश होने पर वो नाचने लगता है। तो मोर बादल को देखकर खुश होता है। तो बारिश आने से पहले हमें पता है कि बादल होंगे, बादल के बाद ही बारिश आएगी। तो जो बादल आकाश में, माने आकाश में जो वो बादल देख लेता है तब वो खुश हो जाता है और फिर जब बारिश आती है तो वो खुद नाचने भी लगता है खुश होकर। तो मोर के सिर पर कलगी होती है। मोर बादलों को देखकर खुश होता है। मोर खुश होने पर नाचता है।
मोर पंख फैलाकर कला दिखाता है। मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। मोर जो है जब अपने पंख फैला देता है तो उसके, उसको देखने के लिए लोग इकट्ठा हो जाते हैं। लोग लोग ग्रुप ग्रुप में मिल के उसको देखते हैं कि मोर ने जब उसके पंख फैलाए तो वो जो दृश्य है वो सबके लिए मनभावक बन जाता है। लोग वहाँ से हटते नहीं है जब मोर अपने पंख को वापस नहीं करता। तो ये जो दृश्य है मोर का पंख फैलाना सबको बहुत ही अधिक प्रिय है। मोर जब पंख फैलाता है तो सबको वो खूब बहुत पसंद आता है और सब लोग उसको बड़े शा, बड़े शांति से और चाव से उसको देखते हैं जब मोर पंख फैलाता है। मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। कोयल के बाद अगर कोई अच्छा किसी पक्षी की अच्छी आवाज़ है तो उसमें मोर की आवाज़ मानी जाती है। मोर का आवाज़ सुनना, मोर की जो आवाज़ है वो सुनना सबको पसंद भी आता है। तो मोर की आवाज़ है वो भी कोयल की तरह मीठी है, सबको वो अधिक प्रिय भी है और सब लोग उसकी आवाज़ सुनकर रुक भी जाते हैं कि नज़दीक में कहीं मोर है, चलो देखे आगे, देखे हमें कहीं मोर दिख जाता है। तो मोर की आवाज़ भी बहुत अच्छी है। मोर की आवाज़ कैसी है? तो पीहू पीहू। तो मोर की आवाज़ जो है वो पीहू पीहू है। पीहू पीहू करके वो सबका मन मन का सबका मन बहाता है, सबका मन बहाने की वो प्रयास करता है। तो मोर पंख फैलाकर कला दिखाता है, मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। फिर मोर सब लोगों को प्रिय लगता है। मोर का शरीर भारी होता है। इतने सारे गुण होने के कारण मोर सब लोगों को अधिक प्रिय है। सब लोगों को मोर अधिक प्रिय है। सबके लिए, बड़े छोटे बूढ़े सबके लिए मोर बहुत प्रिय माना जाता है और बहुत प्रिय भी है। लोग बड़े चाव से, बड़े भाव से उसे देखते हैं और सबके लिए वो एक अच्छा देखने का एक अच्छा स्रोत माना जाता है और सब लोग उसे अच्छी तरह से देखते भी हैं। गली में तो नहीं देखने को मिलेंगे मोर, लेकिन जब हम बाहर जाएँगे, खासकर जो फॉरेस्ट इलाका है, वहाँ पर हमें मोर, वहाँ पर मोर पाए जाते हैं और वहाँ हमें देखने को मिलते हैं। हमारे चोटीला में भी बहुत जगह पर हम जब बाहर जाते हैं आउटिंग के लिए तो वहाँ पर मोर पाए जाते हैं, मोर देखने को मिलते हैं। मोर का शरीर भारी होता है। मोर इतने सारे पंखों के कारण और उसके शरीर के कारण वो जो पूरा उसका जो वज़न है वो बहुत भारी होता है। मोर शरीर में खूब भारी होता है।
हम देख पा रहे हैं मोर को कि मोर कितना भारी होता है पूरे शरीर में। हालाँकि सबसे बड़ा जो पक्षी है वो शुतुरमुर्ग है, लेकिन मोर का शरीर भी बहुत भारी भी होता है। मोर बहुत ऊँचे तक उड़ नहीं सकता, उसका शरीर इतना भारी है इसलिए वो बहुत ऊँचे तक उड़ नहीं सकता। आपने देखा होगा कि मोर उड़ता है, थोड़ी देर उड़ के वो वापस ज़मीन पे आ जाता है, तो वो ज़्यादा देर तक उड़ नहीं सकता। मोर ज़्यादा देर वो उड़ने के उड़ नहीं सकता क्योंकि उसका शरीर बहुत भारी नहीं रहता है, उसका शरीर बहुत भारी रहता है, इसलिए वो ज़्यादा देर तक उड़ नहीं सकता। तो हमने पूरे पूरे जो पाक काव्य है उसका पठन करने करने के बाद उसको अच्छी तरह से समझ लिया। फिर फिर एक बार हम लोग काव्य का पठन करेंगे, मेरे साथ आप लोग भी बोलेंगे। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है, बोले मेरे साथ। मोर सबसे सुंदर पक्षी है। मोर के पंख रंग बेरंगी रंग बेरंगे होते हैं। मोर के सिर पर कलगी होती है। मोर के सिर पर कलगी होती है। मोर बादलों को देखकर खुश होता है। मोर बादलों को देखकर खुश होता है। मोर खुश होने पर नाचता है। मोर खुश होने पर नाचता है। मोर पंख फैलाकर कला दिखाता है। मोर पंख फैलाकर कला दिखाता है। मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। मोर पीहू पीहू आवाज़ करता है। मोर सब लोगों को प्रिय लगता है। मोर सब लोगों को प्रिय लगता है। मोर का शरीर भारी होता है। मोर का शरीर भारी होता है। मोर बहुत ऊँचे तक उड़ सकता है। मोर बहुत ऊँचे तक उड़ नहीं सकता। मोर बहुत ऊँचे तक उड़ नहीं सकता। तो हमने पूरे काव्य का पठन किया। अब हम इसकी स्वाध्याय, इसका जो स्वाध्याय, इसकी जो एक्सरसाइज है वह करेंगे। <clears throat> कोष्टक से सही शब्द सही शब्द चुनकर वाक्य पूर्ण करो।
तो मोर भारत का कोष्टक में राष्ट्रीय एवं प्रादेशिक लिखा हुआ है। तो हमें पता है कि मोर भारत का कैसा पक्षी है, तो मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी, मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी। तो आप ब्लैंक्स में लिखिए राष्ट्रीय, मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। ब्लैंक्स में लिखिए आप राष्ट्रीय, राष्ट्रीय। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। फिर उसके बाद मोर के सिर पर ब्लैंक होती है, तो काउंस में हमें दिए गए शब्द हैं कलगी, पगड़ी। तो आपको पता होना चाहिए कि क्या उसका आंसर होगा, कलगी या पगड़ी। पगड़ी, पगड़ी होती है नहीं, उसका आंसर है कलगी। मोर के सिर पर कलगी होती है, मोर के सिर पर कलगी होती है। तो आप ब्लैंक्स में लिखेंगे कलगी। मोर के सिर पर कलगी होती है। फिर मोर के पंख ब्लैंक होते हैं, तो मोर के पंख रंग बिरंगे होते हैं, रंग बिरंगे उसके पंख होते हैं। मोर के पंख रंग बिरंगे होते हैं। ब्लैंक्स में आपको लिखना है रंग बिरंगे, रंग बिरंगे।
मोर ब्लैंक को देखकर खुश होता है। तो मोर बादलों को देखकर खुश होता है। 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 फिर उसके आगे है, सही कथन के सामने राइट मार्क का चिन्ह और गलत सामने गलत कथन के सामने क्रॉस का चिन्ह बनाओ। तो मोर सबसे सुंदर पक्षी है। मोर सबसे सुंदर पक्षी है। तो ये विधान, यह कथन सही है या गलत? मोर सबसे सुंदर पक्षी है, तो यह कथन जो है यह सही कथन है, तो इसके सामने आप राइट मार्क की निशानी लगाइए। मोर सबसे सुंदर पक्षी, तो यह कथन सही है। मोर सबसे सुंदर पक्षी है, तो इसमें आपको राइट मार्क का निशान लगाना है। फिर उसके बाद मोर काव काव करता है। मोर काव काव करता है, तो यह कथन गलत है। मोर पीहू पीहू करता है, तो यहाँ पर आप क्रॉस मार्क माने रोंग का जो चिन्ह है क्रॉस मार्क का यहाँ पर आपको निशान लगाना है। मोर काव काव करता नहीं है, बल्कि मोर पीहू पीहू करता है। तो हमें जो दूसरा सेंटेंस है, मोर काव काव करता है, वहाँ पर हम क्रॉस मार्क का निशान लिखेंगे। तो आप सभी लोग वहाँ पर क्रॉस मार्क का निशान लिखिए। मोर सब लोगों को प्रिय लगता है, तो विधान सही है, क्योंकि मोर को लोग बहुत पसंद करते हैं, तो यह विधान सही है, इसलिए आप यहाँ पर राइट मार्क का चिन्ह कीजिए, राइट मार्क का निशान लगाइए। फिर मोर खुश होने पर पीहू पीहू आवाज़ करता है। तो वैसे तो खुश होने पर वो पीहू पीहू आवाज़ करता है, लेकिन जब काव्य के सेंटेंस में देखें तो काव्य के स्टांजा में, काव्य के पैराग्राफ स्टांजा में लिखा हुआ है कि मोर खुश होने पर नाचने लगता है। तो काव्य के मुताबिक हम यहाँ पर रॉन्ग मार्क का जो जो क्रॉस मार्क है उसका निशान लगाएँगे लगाएँगे। पीहू पीहू आवाज़ करता है वो खुश हो, नाचते हुए खुश होने पर, लेकिन काव्य के मुताबिक हम यहाँ पर क्रॉस मार्क का निशान लगाएँगे। तो आप यहाँ पर लास्ट में क्रॉस मार्क का निशान लगाइए, रॉन्ग का जो निशान है वही वहाँ पर लगाइए। तो कुछ इस प्रकार से आपके हाँ निशान होंगे, पहले में राइट, दूसरे में रॉन्ग, फिर राइट और लास्ट में रॉन्ग। तो यहाँ पर इकाई बीस मोर द पीकॉक कंप्लीट होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.